कैसे हो मेरे hotel वाले दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट शेफ़ धीरज। आज हम लोग बात करने वाले हैं commi-3 की salary और Executive chef की salary के बारे में। जब भी आप hotel management का डिग्री या डिप्लोमा करते हो, अपना ढेर सारा अपने माँ बाप का पैसा खर्च करते हो, तो आपके मन में ज़रूर इच्छा रहती है कि जब मैं पहली बार एक commi-3 बन जाऊंगा या मेरी सबसे पहली नौकरी लग जाएगी तो मेरी salary कितनी होगी। और जब आप इस इंडस्ट्री में आ जाते हो, आप देखते हो कि आपके ऊपर तो लंबी चौड़ी हिराकी है और जो सबसे ऊपर की पोजीशंस है, सबसे टॉप की पोजीशंस है Executive chef की, उसकी salary कितनी होगी, क्योंकि हमेशा आप लोग सपना देखते हैं उस पोजीशन पे जाने का, जो कि देखना भी चाहिए। जब तक आप सपने नहीं देखेंगे आप वहाँ तक नहीं पहुँचेंगे। पर बेसिकली आज हम लोग यहाँ बात करने वाले हैं उनकी सैलरीज़ के बारे में कि उनको एग्जैक्ट कितनी salary मिलती है या फिर उनकी salary किस प्रकार से डिसाइड होती है। जब मैंने खुद अ, hotel management का डिप्लोमा किया तो मेरे मन में भी यही विचार आता था कि जब मैं commi-3 बन जाऊंगा तो मेरी salary कितनी होगी, क्योंकि उस समय जो वहाँ पे commi-3 काम कर रहे थे उनकी salary मात्र बत्तीस सौ रुपये थी। तो मुझे लगता था क्या मैं जहाँ भी जाऊँगा मेरी तनख्वाह बत्तीस सौ रुपये ही होगी, या जो उस टाइम Executive chef था वहाँ पे उनकी salary दो हज़ार पाँच छः की बात करें तो सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये थी, तो क्या उतनी ही होगी या बाहर किसी hotel में, क्योंकि मैंने जो अपनी डिप्लोमा किया, जैसे मैंने ट्रेनिंग करी है वो फ्लाइट किचन से किया है, तो मुझे लगता था बाहर जो 5 Star hotel है या दूसरे hotels हैं या Restaurant हैं वहाँ पे salary कम या ज़्यादा होगी। और सेम यही क्वेश्चंस आप लोगों के दिमाग में भी आते होंगे। तो आज मैं आपको बड़े सिंपल तरीके से समझा दूंगा कि किस प्रकार से एक commi-3 की salary हो डिसाइड होती है या फिर एक Executive chef की salary डिसाइड होती है। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे commi-3 की। commi-3 सबसे पहले आपको समझना होगा, हमारी जो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट कह लीजिए, किचन डिपार्टमेंट बोल दीजिए, वो सबसे नीची लोएस्ट पोजीशन है। उससे ऊपर आपके commi-2, commi-1, CDP, sous chef, ये सब कुछ आते हैं। और commi-3 से जो नीचे होते हैं वो सारे ट्रेनी होते हैं, चाहे आप IT, JT, OT, MT कुछ भी बोल लीजिए, या फिर आपका जो जॉब ट्रेनिंग कर रहे हैं, तो आपकी जो salary होगी वो सबसे कम होगी, पर आपकी salary ज़्यादा होगी जो ट्रेनिंग करने वालों से। जो भी ट्रेनिंग कर रहे हैं एमटी से हो सकता है कि आपकी salary थोड़ी कम हो, पर इन सब से आपकी salary ज़्यादा होगी एज अ commi-3। अब जो आपकी salary ये यहाँ पे जो भी डिसाइड होगी वो किन चीज़ों के ऊपर डिसाइड होगी? सबसे पहले ये डिसाइड होगी आप किस स्टेट में काम करते हैं, क्योंकि हर किसी स्टेट का जो मिनिमम पे स्केल होता है, पे स्केल का मतलब है कि आपके गुजर बसर चलाने के लिए हर स्टेट में अलग-अलग एक मिनिमम पे स्केल बना दिया जाता है, उसके अनुसार आपकी salary डिसाइड होती है। तो कम से कम इतनी salary तो आपको मिलनी ही चाहिए, जैसे कि दिल्ली में बारह हज़ार है, गुड़गांव में दस हज़ार है, बाकी स्टेट में ये डिफरेंट डिफरेंट अलग तरीके से होता है। तो सबसे पहले ये state to state divide depend करता है मिनिमम salary. दूसरा ये company to company divide, company to company depend करता है। जैसे कि मान लीजिए अगर ओबराइज में आप commi-3 है तो हो सकता है आपकी salary बहुत ज़्यादा हो इसके मुकाबले कि आप किसी एक छोटे से Restaurant में काम कर रहे हैं। तो ये दो चीज़ें होगी।
दूसरा डिपेंड करता है कंट्री टू कंट्री। अगर आप commi-3 India में हैं, आपको पंद्रह हज़ार रुपये मिल रहे हैं, बारह हज़ार रुपये मिल रहे हैं, वहीं आप दुबई चले जाओगे तो आपकी सैलरी वही तीस हज़ार हो जाएगी। जी हाँ, आपकी सैलरी वही commi-3 तीस हज़ार हो जाएगी। वही आप commi-3 आप Ship में जॉब करते हो तो आपकी सैलरी मिनिमम पचास हज़ार तो होगी ही होगी। तो आप देख रहे हैं किस तरीके से आपके स्टेट के हिसाब से फ्लक्चुएशन हो रहा है, कंट्री के हिसाब से फ्लक्चुएशन हो रहा है और कम और कंट्री के हिसाब से भी फ्लक्चुएशन हो रहा है आपकी सैलरी में। तो ये होगी हमारी तीसरी बात। चौथा सबसे लास्ट है, वो है आपके नॉलेज और आपके एक्सपीरियंस के ऊपर। जी हाँ, जैसे जैसे आपका नॉलेज बढ़ता है, आपका एक्सपीरियंस बढ़ता है, उसके हिसाब से भी आपकी commi-3 की सैलरी डिसाइड होती है। मान लीजिए आप, आपने और आपके दोस्त ने सेम एक कॉलेज से पास आउट किया, दोनों इंटरव्यू देने गए, आप दोनों ओबरॉय में भी गए और एक छोटे नॉर्मल रेस्टोरेंट में भी गए। जब आप ओबरॉय के इंटरव्यू के लिए गए commi-3 के लिए, आपके पास थोड़ा अच्छा नॉलेज था, आप बुक्स पढ़ते थे, मेरी वीडियोस देखते थे, आपने, आपने पास कर लिया इंटरव्यू और आपकी जो मिनिमम सैलरी पंद्रह हज़ार हो गई, पर उन्होंने उस टाइम आपको बताया नहीं। सेम आप दोनों किसी एक छोटे रेस्टोरेंट में गए, आप वहाँ भी सिलेक्ट हो गए, पर उन्होंने आपके दोस्त को भी सिलेक्ट कर लिया, आप दोनों को उन्होंने सेलेक्ट कर लिया, पर जो उन्होंने वहाँ सैलरी रखी वो रखी आपकी सिर्फ दस हज़ार। तो जो ये आपको दस हज़ार की नौकरी आपको या आपके दोस्त को जिसको भी ऑफर होगी वो आपके नॉलेज के बेस के ऊपर डिपेंड करती है। तो इस तरीके से किसी एक commi-3 की सैलरी डिसाइड होती है। पर बेसिकली आप अगर मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बताऊं, जो मिनिमम पे स्केल होता है उतनी तो सैलरी एक commi-3 को देनी ही पड़ती है। बाकी अगर आपकी कंपनी अच्छी चल रही है, आपका रेस्टोरेंट अच्छा चल रहा है, तो किसी भी कंपनी को अपने एम्प्लॉय को पैसा देने में कोई दिक्कत नहीं होती है। तो ये बात होगी हमारी commi-3 की। अब Executive chef की सैलरी कैसे डिसाइड होती है? Executive chef आप लगा लीजिए टॉप मोस्ट पोजीशन में हमारे किचन के होता है। अब तो इससे ऊपर भी पोजीशंस होने लगी है, पर हम इसको यहाँ पे फ़िलहाल Executive chef को ही टॉप पोजीशन मानते हैं। अब जो एक Executive chef है उसकी सैलरी कैसे डिसाइड होगी? सबसे पहले डिसाइड होगी कंपनी। जी हाँ, अगर ओबरॉय में कोई एक शेफ़ है तो उसकी तनख्वाह हो सकती है कि ढाई लाख या तीन लाख हो। वहीं कोई एक छोटा रेस्टोरेंट है उसमें उसकी सैलरी मान लीजिए हो सकता है अस्सी हज़ार, नब्बे हज़ार या लाख तक। या फिर अगर आप किसी आ, India में जॉब कर रहे हैं, आपकी सैलरी ओबरॉय में दो लाख रुपए है, पर आप बाहर जाके किसी दूसरे बड़े रेस्टोरेंट्स में काम करते हैं या Five Star hotel में काम कर सकते हैं करते हैं तो आपकी सैलरी पाँच लाख या छः लाख भी हो सकती है। वही आप दिल्ली में हैं, किसी एक छोटे से आ, hotel में काम कर रहे हैं, थ्री स्टार में, हो सकता है कि आपकी सैलरी सिर्फ पचास हज़ार ही हो, क्योंकि यहाँ पे जो मिनिमम पे स्केल है पंद्रह हज़ार से ऊपर देना है, पर वो कंपनी के ऊपर डिपेंड करता है आपको वो कितना देना चाहते हैं। तो Executive chef की जो सैलरी मोस्टली डिपेंड करती है उसके एक्सपीरियंस के, उसके नॉलेज पे, और वो टीम को किस तरीके से रन कर सकता है, और जो सैलरी है हो, होती है वो कितनी भी हो सकती है। तो आज आपको मैंने इस वीडियो के माध्यम से समझा दिया कि एक commi-3 और एक Executive chef की सैलरी कितनी होती है। अब आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं जहां भी आप काम कर रहे हैं कि आपके Executive chef की सैलरी क्या है, या फिर आप जहां भी ट्रेनिंग कर रहे हैं आप अंदाज़ा लगा सकते हैं आपके आप जिस भी स्टेट में आपके वहाँ पे commi-3 की salary क्या है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आप इसको आगे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएंगे। आप चाहे तो मुझे व्हाट्सएप पे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, जिसका जो डिस्क्रिप्शन है मैंने अपने नीचे लिंक में दे दिया है। चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।